बच्चों, आज हम पढ़ेंगे फ्रांसीसी क्रांति के अंतर्गत फ्रांस में राजतंत्र का उन्मूलन, गणतंत्र की स्थापना और आतंक का राज्य। इन टॉपिकों को बताने से पहले पिछले वीडियो की एक जानकारी थी, संवैधानिक राजतंत्र और राजतंत्र में क्या अंतर है। प्यारे बच्चों, राजतंत्र का तात्पर्य राजा की इच्छा ही सर्वोपरि, राजा के अंदर ही राज्य, जैसा लुई सोलहवां बताता है I am state my village law. इस प्रकार के राजतंत्र को हम निरंकुश राजतंत्र के रूप में जानते हैं। वहीं संवैधानिक राजतंत्र का आशय होता है संविधान को आधार मान करके राजा को शासन करना। अब हम इस टॉपिक पर आते हैं। कई महत्वपूर्ण शब्दावली आपकी टेक्स्ट बुक में है। एक है मार्सिले। मार्सिले जो है वो फ्रांस का राष्ट्रीय गीत है, नेशनल सॉन्ग है, जिसे राजेंट दी लाइल ने लिखा था जब ऑस्ट्रिया और प्रसा की सेनाओं ने फ्रांस में राजतंत्र स्थापित करने के लिए फ्रांस पर आक्रमण करने का प्लान बनाया। इसके बाद कॉन्वेंट ऑफ सेंट जैकब, यहाँ जैकब का तात्पर्य है जैकोबिन दल से, क्योंकि जैकोबिन दल के सदस्य जो थे वे कॉन्वेंट ऑफ सेंट जैकब में बैठ करके political debates, political discuss, rights क्या हैं, किसके पास होने चाहिए, इन पर प्रकाश डालते थे। और इन्हीं में से एक व्यक्ति रॉब्स पियरे के नाम से शासन करता है, जो आतंक के राज में, जिसमें हम चर्चा करेंगे। फिर आता है ब्रीचेस। ब्रीचेस सामंतों का, कुलीनों का एक पहनावा रहता है जो घुटने के ऊपर तक पहना जाता था। सौकुलांत जैकोबिन दल के सदस्यों के पहनावे से बिलोंग करता है। इसमें क्या है, जैकोबिन दल के सदस्य कमर से लेकर के सर, कमर के ले, कमर से लेकर के पैर तक लाइनदार पैंट्स और सर पर क्या है, रेड कैप पहनते थे। इस पहनावे को क्या है, सौकुलांत के नाम से जानते हैं। ये इस कॉन्सेप्ट पर आधारित है कि हम ब्रीचेस से, हम कुलीन धर्म, कुलीन लोगों से क्या है, सेपरेट दिखें। वहीं कन्वेंशन क्या है, जब क्या है 21 सितंबर 1792 को फ्रांस में राजतंत्र समाप्त हो जाता है और 21 वर्ष के पूर्वों पुरुषों से निर्वाचित होकर जो संस्था आती है, उसे क्या है, कन्वेंशन के नाम से जाना जाता है। हमने लाल टोपी को बताया, कुलांतों के सर पर पहनी जाने वाली टोपी जो क्या है, स्वतंत्रता का प्रतीक है। फिर समता रोटी, आतंक के राज्य में राब्सपियरे ने सबको एक प्रकार के आटों से, एक प्रकार के आटों से बनी रोटी खाने को मजबूर किया और उस रोटी का नाम दिया समता रोटी। अब हम आगे की ओर चलते हैं कि कैसे राजतंत्र का पतन या डिस्ट्रॉय होता है और गणतंत्र की स्थापना होती है। इसमें दो विचार एक साथ चलते हैं। पहला मैंने आपको बताया कि जो प्रसा रहता है, जो प्रसा और ऑस्ट्रिया, इनकी क्या है, संयुक्त सेना जो रहती है वो फ्रांस में राजतंत्र यानी बूर्बा वंश की राजतंत्र को लाने का प्रयास करता है। किससे मिलकर के? लुई सोलहवें से मिलकर के। लेकिन इस प्लान को पहले ही क्या है, नेशनल असेंबली जान जाती है और इन दोनों देशों के विरुद्ध क्या है, राष्ट्रीय युद्ध की घोषणा कर देती है। और जिसमें क्या है, प्रत्येक पुरुष जनता क्या है, अपने युद्ध को राष्ट्रीय युद्ध या जन युद्ध की भावना से लड़ता है। फ्रांस को आर्थिक और मानवीय दोनों पहलुओं पर क्या है, बहुत नुकसान होता है और जनता में क्या है, लुई सोलहवें के प्रति एक क्रोध होता है। और दूसरी जो आइडियोलॉजी चलती है वो क्या है, ये जैकोबिन, जैकोबिन समूह या जैकोबिन दल। आपको यहाँ एक चीज़ और जीके के माध्यम से याद दिलाना चाहूँगा। इसी समय भारतीय राजनीति में अगर देखेंगे तो मैसूर और अंग्रेज़ों का संघर्ष आपस में चलता रहता है। टीपू सुल्तान और अंग्रेज़ों का संघर्ष चलता है और जो टीपू सुल्तान का शासक, जो टीपू सुल्तान होता है, वो जैकोबिन का सदस्य बनता है और अपने राज्य में क्या है, स्वतंत्रता का पेड़ सेरीपट्टनम में लगाता है। यहाँ जैकोबिन जो होते हैं वो मिल करके गोदीवाड़े के लेबर्स से मिल करके क्या करते हैं, राज परिवार पर आक्रमण करते हैं और आक्रमण करने के दौरान उनके सुरक्षा कर्मियों को मार देते हैं, और क्या करते हैं, राजा को गिरफ्तार कर लेते हैं और क्या है, उस पर देशद्रोह का मुकदमा नेशनल कन्वेंशन के माध्यम से या नेशनल असेंबली के माध्यम से चलाया जाता है और अल्टीमेट क्या है, लास्ट में क्या है, उसमें उनको फांसी या गिलोटिन की सज़ा दी जाती है। गिलोटिन उसके आविष्कारक गिलोटिन के नाम पर ही है। इसमें व्यक्ति का सर जो है धड़ से अलग कर दिया जाता है और 21 सितंबर सत्रह सौ बानवे में कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की समाप्त होकर के रिपब्लिक यानी गणतंत्र स्थापित होता है। गणतंत्र का आशय होता है देश का सर्वोच्च व्यक्ति जनता द्वारा या जनता के प्रतिनिधियों द्वारा चुना जाता है। ऐसे सिस्टम को क्या है, हम रिपब्लिक सिस्टम या गणतंत्रात्मक व्यवस्था के नाम से जानते हैं। इसके आगे क्या होता है, फ्रांसीसी क्रांति में आतंक का राज्य आता है। आतंक का राज्य, इसका नाम क्यों पड़ा, ये जानने की कोशिश करते हैं। आतंक का राज्य राप्सपियरे के शासन में होता है। राप्सपियरे क्या करता है, किसी भी व्यक्ति पर अगर नियमों का उल्लंघन जरा सा भी आंशिक रूप से होता है तो वो क्या करता है, उसको गिलोटिन पर लटका देता है। उसके कार्यकाल में गिलोटिन में इतने ज़्यादा व्यक्तियों को चढ़ाया जाता है कि हर व्यक्ति में भय, आतंक का एक मन स्थिति बन जाती है, इसलिए इसे आतंक का राज कहते हैं। इसके दौरान क्या है, समता रोटी का प्रयोग किया जाता है, यानी क्या है, ऐसी रोटी बनेगी जो सबके लिए होगी, चाहे वो बड़ा हो चाहे वो छोटा हो। सबके लिए सम्माननीय शब्दों में संबोधन में क्या है, नागरिक और नागरिका शब्द का इस्तेमाल किया जाता है। पहले के महाशय और महोदया शब्द को हटा दिया जाता है। राप्सपियरे का शासन क्या है, कानूनों का इतनी कड़ाई से इम्प्लीमेंटेशन होता है कि उसके खुद जो सहयोगी रहते हैं वो खुद इतने परेशान होते हैं और अंत में क्या होता है, उस पर मुकदमा चलता है और स्वतः राप्सपियरे को क्या है, गुलेटिन पे लटका दिया जाता है। इस प्रकार से क्या है, कन्वेंशन का शासन समाप्त होता है और आगे चल कर के फ्रांस में डायरेक्टरी का शासन प्रारंभ होगा। प्यारे बच्चों, आज इस वीडियो में इतना ही, आगे के वीडियो में अन्य चीज़ें। धन्यवाद।